ये वो दिन की बात है जब राकेश पर फोटोग्राफर बनने का भूद सवार था उसने अपने पापा से जगड़ा करके पैसे ले लिया और नया कैमरा खरीद लिया उस समय में अपनी आस पास दिखती हुई हर रेक चीज और मनुष्य प्राणी वगेरे की फोटो खिंचता रहता था और अपने आपको प्रोफेशनल फोटोग्राफर समझने लगा लेकिन मेरी हाला तब खराब हुई जब मेरे कैमरे में एक भयानक डराने वाला प्रेथ कहद हुआ पहले तो मुझे लगा कि ये सिर्फ ब्लैक और वाइट फोटो है लेकिन जब ध्यान से देखा तो मेरे रॉंक्टे खड़े हो गए क्योंकि उसमें मुझे कुछ अजीब सी दो आँखें दिख रही थी और वो आँखें गुस्से से मेरे कैमरा के सामने देख रही थी डर के कारण मैंने वो फोटो को तुरंथ ही डिलीट कर दिया और कैमरा को कबट में रख दिया करीबन रात को दो बजे के आसपास कबाट में से धिरे धिरे आवाज सुनाने लगा मेंन बहुत ही डर गया और डरते डरते मैंने कबाट का दर्वाजा खोल के देखा की कैमरा कवर में से बहार आ गया था और कैमरे ने मेरे सामने लेंस करके फोटो क्लिक कर दिया ये एक बहुत ही डराने वाली घटना थी में तुरंत ही भाग के अपने रूम से बाहर निकल गया और घर के सारे लोगों को जगा दिया ये पूरी घटना सुनके पापा मेरे रूम में गए और कैमरा चेक करने लगे लेकिन मेरा कोई भी फोटो दिखाई नहीं दिया पापा ने ये देखकर मुझे कहा कि ये सिर्फ तेरा भ्रम है मुझे भी लगा कि ये मेरा भ्रम ही है दूसरे दिन दोपहर में मैं नदी के तटपे बैठके कैमरा से फोटो खींच रहा था बाद में फोटो खींच लेने के बाद कैमेरा में फोटो देखने लगा उसमें मैंने देखा कि वो जो फोटो मैंने डिलीट कर दिया था वही भयानक फोटो मेरी में मेमोरी में फिर से आ गया था उसे देखकर मैं बहुत ही डर गया और तुरंथ ही उसी फोटो को फिर से डिलीट कर दिया जब मैंने बाकी के फोटो देखा तो मेरे पैर थर-थर कामने लगे आप सोच भी नहीं पाएंगे के उसमें क्या था ये वही फोटो था जिसके बारे में मैंने अपने पापा से बात की थी और वही फोटो में मेरे पीछे लाल रंग की आँखें वाला प्रेथ खड़ा था इस टाइम पे मैंने वो फोटो डिलीट नहीं किया लेकिन इसके अलावा बाकी के सारे फोटो डिलीट कर दिये और तुरंथ ही कैमेरा लेके सीधा पापा को दिखाने के लिए गया लेकिन आश्चर्य की बात तो ये थी कि जब मैंने पापा को कैमेरे की मेमरी दिखाई तो वह पूरी तरह से खाली थी उस दिन मेरे पापा मुझे पे काफी गुस्सा हुए और मुझे बोले कि अगर तुझे ये कैमेरा पसंद नहीं है तो उसे फेंक दे या फिर बेच दे लेकिन ऐसी बेवकूफ वाली बातें लेकर मेरे पास मता दुसरे दिन रात को फिर से मेरे साथ डर का आतंक शुरू हो गया अब तो धीरे धीरे बंध कबट में से फोटो क्लिक की आवाज आने लगी मुझे पता था कि ये कोई मेरा भ्रम नहीं है क्योंकि मैं परलॉलिक घटनाओ को नहीं मानने वाला एक संपूर्ण नास्तिक मानस हूँ सुबह मैंने हिम्मत करके कैमेरा बाहर निकाला और फिर से मेमरी देखने लगा उसमें कोई भी भूत का फोटो नहीं था लेकिन एक काली फ्रेम वाला फोटो मिला जिसमें लिखा था कि मुझको कैद करने भूल की उसकी सजा तुझे तेरी जान देनी पड़ेगी ये फोटो देखकर मेरे तो होश ही उड़ गए मेरी धड़कन एकदम से ही बढ़ गई मुझे ये भी पता था कि ये धमकी वाला फोटो अगर किसी को दिखाने के लिए भी जाऊंगा उससे पहले मेमरी से डिलीट हो जाएगा 45,000 रुपे में खरीदा हुआ कैमेरा मैंने 20,000 रुपे में बेच दिया मुझे नहीं पता था कि आखिर किस तरीके से वो भूत मेरे केमेरे में कैद हो गया लेकिन वो भूत यही समझ रहा होगा कि मैंने उसे जानबुज के केमेरे में कैद कर दिया अब मुझे तो फोटोग्राफी और कैमेरे से डर लगने लगा कि कंहीं वो कैमरे वाला भूत मुझे मार तो नहीं देगा तो दोस्तों ये थी राकेश के साथ घटी घटना तो इसके बारे में अपनी राय दे और जल्दी से वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक्स फॉर वाचिंग